मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को आसानी से दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 7 अप्रैल 2024, चैत्र कृष्ण त्रयोदशी पर चंद्रमा कुंभ राशि और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 1, शुभ रंग रहेगा लाल, <clears throat> शुभ दिशा रहेगी पूर्व, राहु काल रहेगा शाम को पाँच बजकर आठ मिनट से लेके शाम को छह बजकर तैंतालीस मिनट तक। भद्रा रहेगी सुबह छह बजकर तिरपन मिनट से लेके शाम को पाँच बजकर सात मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा दोपहर को बारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेके अगले दिन सुबह छह बजकर तीन मिनट तक। दिन का जो सबसे शुभ मुहूर्त है वो रहेगा शाम को छह बजकर पैंतालीस मिनट से लेके रात में नौ बजे तक। और विशेष क्या है, चैत्र शिवरात्रि है, बड़ा विशेष दिन है। और ऐसे में हमारा जो विशेष उपाय है वो भी चैत्र शिवरात्रि और देवाधिदेव महादेव से जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपकी सभी मनोकामनाओं की कैसे पूर्ति होगी, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी के राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, रचनात्मक कामकाज में आप रुचि लेंगे, आपका मनोबल मजबूत बना रहेगा, आर्थिक सफलताएं मिलने के सुंदर योग बन रहे हैं। कुंवारों को प्रेम प्रस्ताव भी मिल सकता है, प्रेम जीवन आपका सुखी रह सकता है। आप जीवन साथी के साथ में कहीं बाहर डिनर करने भी जा सकते हैं। उपाय क्या करें, लाल मिर्च पाउडर जो है वो थोड़ा सा पानी में बहा दें। शुभ अंक आपके लिए एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। वृष राशि वालों, सेहत को लेकर थोड़ा सा आपको सतर्क रहने की मैं सलाह देता हूं। मानसिक अशांति बनी रह सकती है। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ने के योग हैं। दोस्तों से कोई तोहफा भी आपको मिल सकता है। छात्रों को टीचर्स का पूरा सहयोग भी मिलने के योग हैं। ऐसे में एक छोटा सा उपाय कीजिए, वो ये कि किसी गरीब कन्या को गुड़ का दान कीजिए। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी।
तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। मिथुन राशि वालों, आपका सामाजिक रुतबा बढ़ सकता है। दोस्तों की राय आपके काम आ सकती है। सकारात्मक सोच से आपको लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। लोग आपसे प्रभावित भी होंगे। धर्म कर्म में आप रुचि ले सकते हैं। धार्मिक कार्यों में आपकी भागिता भी रहेगी, सहभागिता। उपाय क्या करें? पूजा घर में अशोक के पत्ते चढ़ाएं। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कर्क राशि वालों, भाग्य आपका पूरा साथ देगा। अकस्मात लाभ के योग भी हैं। आपका मन प्रसन्न रह सकता है। पिछले अनुभव आपके काम आ सकते हैं। घरेलू कामकाज बाधा रहित तो पूरा हो सकता है। जीवन साथी से प्रेम भी मिल सकता है। ऐसे में क्या उपाय करें आप? गेहूं के दाने कर्पूर से जला दें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। सिंह राशि वालों, हर कामकाज सफल रह सकता है। कारोबार में खास व्यक्ति से आपको सहयोग मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। इस राशि के जो प्रोफेशनल्स हैं उनको प्रशंसा मिल सकती है। दोस्तों के साथ में आप घूमने फिरने जा सकते हैं। घरेलू माहौल भी आपका सुखी बना रह सकता है। ऐसे में क्या उपाय करें? गायत्री मंत्र का जप करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। कन्या राशि वालों, धन का क्षेत्र कुछ नरम बना रह सकता है। फिजूल के खर्चों से बचने की मैं आपको सलाह देता हूं। अपने मन पर थोड़ा सा काबू बनाए रखें, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। किसी पर तुरंत भरोसा करने से आपको नुकसान हो सकता है। आपको आज कुछ अनचाही स्थिति का सामना भी करना पड़ सकता है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, मस्तक पर कुमकुम से तिलक करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। तुला राशि वालों, घरेलू कामकाज की कुछ जिम्मेदारियां आप पर बढ़ सकती हैं। कार्यक्षेत्र में आपको जल्दबाजी करने से बचने की मैं सलाह देता हूं। धैर्य से काम करें और आगे बढ़ने करें तो आपके काम बन सकते हैं। सेहत में हालांकि कुछ आप परेशानी ज़रूर महसूस कर सकते हैं आज, और अपने भाषा और गुस्से पर आपको थोड़ा सा काबू रखना होगा। ऐसे में एक छोटा सा उपाय कीजिए, गुलाब की अगरबत्ती जलाइए। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करते हैं। वृश्चिक राशि वालों, आपके व्यक्तित्व में कुछ निखार लाने का आप प्रयास कर सकते हैं। कम मेहनत में बड़ा लाभ मिलने की सुंदर संभावनाएं हैं। किसी कंपनी से, प्राइवेट कंपनी से इंटरव्यू के लिए आपको ईमेल भी आ सकता है।
पारिवारिक जीवन भी आपका सुखी बना रह सकता है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, लाल पेन से ह्रीम लिखकर जेब में रखें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। नवी राशि धनु यानी सजिटेरियस की बात करेंगे। धनु राशि वालों, कारोबार में लाभ कुछ कम मिल सकता है। किसी पुरानी बात को लेकर आप तनाव में रह सकते हैं। कामकाज में बाधाएं आ सकती हैं। घरेलू कामकाज में आप व्यस्त रह सकते हैं। आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होने की संभावना है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, किसी बूढ़े व्यक्ति को, किसी वृद्ध व्यक्ति को गुड़ दान करें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। मकर राशि वालों, कारोबार में लोगों का विश्वास आप पर बढ़ा चढ़ा रह सकता है। लोग आपको पूरा सहयोग भी दे सकते हैं। कामकाज की हर जगह आपकी चर्चा हो सकती है, आपकी वाहवाही हो सकती है। छात्र मन लगाकर पढ़ाई करेंगे और वो छात्र जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, परिवार में खुशी का माहौल भी बना रह सकता है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, पूर्वमुखी होकर दैनिक पूजा पाठ करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करें। कुंभ राशि वालों, नई पारिवारिक जिम्मेदारियां आपको मिल सकती हैं। भागीदार का आपको पूरा सहयोग प्राप्त हो सकता है। पुराने दोस्तों से मुलाकात सुखद रह सकती है। अचानक धन की प्राप्ति की संभावनाएं भी बन रही हैं। कामकाज में लोग आपकी मदद भी करेंगे। उपाय क्या करें? चुटकी भर रोली जो है वो जल प्रवाह कर दीजिए। शुभ अंक आपके लिए नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। मीन राशि वालों, धंधे रोजगार में उतार चढ़ाव रह सकता है। व्यापारियों को बड़ा लाभ मिलने की संभावना है। कामकाज को पूरा करने में आपको कुछ ज़्यादा समय लग सकता है। मेहनत के अनुसार आपको फल प्राप्त हो सकते हैं। शाम का समय आप अपने परिजनों के साथ में बिता पाएंगे। ऐसे में क्या उपाय करें? किसी गरीब महिला को सूजी दान कीजिए। शुभ अंक आपके लिए चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तो दोस्तों, अब समय है आज के विशेष उपाय का। वो विशेष उपाय जो आपकी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति कर देगा। देखिए, बेहद ही खास दिन बना हुआ है। ये दिन है चैत्र शिवरात्रि का। हम सिर्फ एक महाशिवरात्रि जानते हैं या सावन की शिवरात्रि जानते हैं, लेकिन आपको बता दूं, शास्त्रों में बारह शिवरात्रियों का वर्णन है। हर महीने में हिंदू तिथि के अनुसार जब चतुर्दशी तिथि रात्रि के समय उदय होती है, तो ऐसे में कृष्ण पक्ष की, तो ऐसे में मासिक शिवरात्रि मनाई जाती है। और चैत्र में आने वाली शिवरात्रि को चैत्र शिवरात्रि कहा जाता है। बड़ा विशेष मौका है ये, और इसे साल की आखिरी शिवरात्रि कही गई है। कहते हैं ना, अंत भला तो सब भला।
तो जीवन में पूरे साल भर में आपने अपने जीवन में जो भी कुछ गलतियां की हैं, जो भी कुछ आपकी इच्छाएं बाकी रह गई हैं, जो भी कुछ आपके जीवन में मतभेद हुए हैं, जो भी कुछ गड़बड़ियां हुई हैं जीवन में, उन सबसे छुटकारा पाने के लिए बहुत ही विशेष दिन है ये, खास दिन है। तो ऐसे में आपको शुभ मुहूर्त बता दिया गया है। ये मुहूर्त प्रदोष का मुहूर्त कहलाता है। इसके दो मुहूर्त माने गए हैं, एक तो प्रदोष का मुहूर्त और दूसरा जो मुहूर्त होता है वो होता है निशिता काल मुहूर्त, यानी कि रात को 12 बजे के इधर उधर का। तो ऐसे में क्या करना है आपको, शिवलिंग का पूजन करना है और अपनी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए जो बाकी रह गई हैं अगले साल में क्या करें, आप शिवलिंग का पूजन करें और शिवलिंग पर आम का रस चढ़ा दीजिए। वापस मत लेके आइए वो उस आम रस को, वहीं चढ़ा के वहीं छोड़ दीजिएगा। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम लोकपालाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, आपकी हर मनोकामना की निश्चित पूर्ति होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।